सबसे पहले आईए जाने लोन की प्रक्रिया को, जिसे समझ कर किसान श्याम ने अपनी खेती व्यवसाई में मदद पाई लोन आवेदन प्रक्रिया को दो तरीके से किया जा सकता है, ओनलाइन और ओफलाइन ओफलाइन आवेदन प्रक्रिया में आपको अपने बैंक की वेबसाइट पर जाना होगा वहाँ आपको एक आवेदन पत्र भरना होगा जिसमें आपको अपनी व्यक्तिगत और वित्ति जानकारी भरनी होगी ओफलाइन आवेदिन प्रक्रिया में आपको अपने बैंक के ब्रांच में जाना होगा वहाँ आप एक पत्र प्राप्त करके उसमें अपने व्यक्तिगत और वित्य जानकारी भर सकते हैं इसके बाद आपको अपने पहचान पत्र, जमीन के दस्तावेश और अन्य जरूरी दस्तावेश बैंक के प्रतिनिती को देने होगी ध्यान रखे लोन के लिए अन्य आवश्यक दस्तावेश भी होते हैं इसमें आपके पहचान पत्र, जमीन के दस्तावेस, किसान क्रेडिट कार्ड और सही पताफ्रमान पत्र जैसे दस्तावेस शामिल होते हैं। लोन लेना एक महतवकूर फैसला होता है। इसलिए आपको साथान रहना होगा। सबसे पहली साथानी, आपको लोन के ब्याज को समझना होगा। लोन के ब्याज से जुड़ी छोटी से छोटी जानकारी जान ले। इसके बाद लोन की बाकसी के वित्ते खर्चों को सही धंग से कैलकुलेट करें। और यदि आप अलग-अलग लोन मिकल्पों का विचार करते हैं, तो आपका फायदा होगा। यदि लोन का सही उप्योग करें, तो उसे अपने वैवसाय को सुधार सकते हैं। शम ने लोन का सही उप्योग किया। अपने खेती को और भी प्राक्रितिक और सफल बनाने के लोग। उसने नए उपकरन खरीद कर अपने फस्रों की सुरक्षा की और अपने खेती व्यवसाई को उन्नत किया। इस प्रकार श्याम की कहाने से हमने सीखा कि लोन का सही उपयोग कैसे किया जा सकता है। लोन आवेदिन प्रक्रिया, आवेशक दस्तावेश, सावधानिया और समझदार उपयों के माध्यम से किसान अपने व्यवसाई को और भी प्राक्रितिक और सफल बना सकते हैं। इस वीडियो में हमने किसान श्याम की कहानी के माध्यम से समझा लोन के प्रासेस, जरूरी डॉक्यूमेंट्स, प्रीकॉशन्स और लोन का सही इस्तमाल के बारे में। धन्यवा।